नमस्कार दोस्तों। दोस्तों aSc timetable software जो है, इसमें हमारे जो प्रिंट आउट होते हैं, जैसे हम प्रिंट प्रीव्यू पे चले जाते हैं, इसके जो प्रिंट आउट है इसको हम पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट कर सके। मान लीजिए कि आपके इस लैपटॉप पे अभी आपका रजिस्ट्रेशन कोड आपने इंसर्ट किया हुआ है, लेकिन आपको इसके प्रिंट आउट जो है वो अलग जगह पे जाकर उसको निकालना है, तो वहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन कोड होना चाहिए। लेकिन आप अगर यहाँ पे पीडीएफ में कन्वर्ट करते हो ना, तो वहाँ पे आप किसी भी पीडीएफ ऐप से इसके प्रिंट आउट को निकाल सकते हो। दूसरे कंप्यूटर पर आपको रजिस्ट्रेशन कोड डालने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप aSc timetable के प्रिंट आउट को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये सॉफ्टवेयर फ्री नहीं है, ये सॉफ्टवेयर जो है पेड है। इसका जो रजिस्ट्रेशन कोड है, उसकी जो प्राइस है या फिर उसकी जो डिटेल्स है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर रखा हुआ है। आप वहां पे जाकर मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो या फिर कॉल कर कर इसकी जो रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस है वो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करना आप चाहते हो, इसकी वीडियो की जानकारी मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। तो दोस्तों, यहाँ से इस प्रकार से हम आ जाएंगे प्रिंट प्रीव्यू में। अगर आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कोड डालना नहीं है तो प्लीज़ रजिस्टर दिखाता है, मेरा रजिस्टर्ड है इसलिए यहाँ पे ये फुल प्रिंट आउट जो है आपको दिखा रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना ये है कि इस प्रकार से आप प्रिंट प्रीव्यू पे आइए। यहाँ पे आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, ओके, प्रिंट पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन मिलने वाला है, ओके, कंट्रोल प्लस पी से भी आप इसको ओपन कर सकते हो। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इस प्रकार से एक डायलॉग बॉक्स आपके कंप्यूटर पे खुलने वाला है, जो प्रिंटर की आपको प्रॉपर्टीज दिखाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन का एरो आपको दिखेगा, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे क्लिक करते हो ना दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ इस प्रकार से एक ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। अगर आपका विंडोज़ 7 है, विंडोज़ 8 है, तो उसमें ये माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ नहीं दिखाएगा। इसके लिए आपको प्राइमो पीडीएफ एक गूगल पे आप सर्च कर लीजिए, फ्री ऐप है प्राइमो पीडीएफ डाउनलोड, उसको इंस्टॉल कीजिए। उसको इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पे एक प्राइमो पीडीएफ नाम से एक प्रिंटर मिल जाएगा। अब मेरे में ये विंडोज़ 10 है, विंडोज़ 11 में आपको ये ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ ये बाय डिफ़ॉल्ट से आ जाता है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो ये माइक्रोसॉफ्ट का डिफ़ॉल्ट प्रिंटर है जो आप पीडीएफ में किसी भी फाइल को कर सकते हो। आप एक्सेल को भी पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो, वर्ड को भी, जो भी प्रिंटेबल मटेरियल है सबको आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो। तो मैंने Microsoft print to PDF option को चूज़ किया है और उसके बाद मैं ओके पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे देखिए ये कहाँ पे सेव करना है ये आपको पूछ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे डॉक्यूमेंट में मैं एक नया फोल्डर बना लेता हूँ जिसका नाम ही रख देता हूँ पीडीएफ। ओके, इस प्रकार से मैंने पीडीएफ नाम रखा है, इसको मैं ओपन कर लूँगा और यहाँ पे मैं प्रिंट को कुछ नाम देने वाला हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेव पे क्लिक करूँगा। अब जैसे मैं सेव पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे 59 पेजेस हैं जिनको ये सॉफ्टवेयर क्या कर रहा है, प्रिंट जो है वो पीडीएफ में एक्सपोर्ट कर रहा है। जैसे 59 ओपन होगा, कंप्लीट होगा, तो यहाँ से ये हमारा पीडीएफ जो है, आप फिर से आपको जाना पड़ेगा डाउनलोड फोल्डर में, जहाँ पे मैंने क्या किया है, पीडीएफ नाम से एक फोल्डर बनाया है। डाउनलोड में गया मैं, यहाँ पे पीडीएफ नाम से एक फोल्डर होगा जिसको मुझे सर्च करना पड़ेगा। सॉरी, मैंने डॉक्यूमेंट फोल्डर में बनाया है, डाउनलोड में नहीं बनाया है। मैं पीडीएफ को सर्च कर लेता हूँ, या फिर यहाँ पे मुझे सर्च करना पड़ेगा पीडीएफ नाम से मैंने यहाँ पे बनाया हुआ फोल्डर है। ठीक है, देखिए यहाँ पे पीडीएफ जो है ये फोल्डर है, इसको मैं ओपन करूँगा ना तो यहाँ पे ये प्रिंट डॉट पीडीएफ इस प्रकार से है और इसको हम ओपन करेंगे तो हमारे जो प्रिंट आउट थे, देखिए ये पीडीएफ में आ चुके हैं मेरे पास। यहाँ पे हम अब मैं इसको पेन ड्राइव पे लेकर कहीं पर भी जाकर मैं इसका प्रिंट आउट निकाल सकता हूँ। इसका जो पेज सेटअप है उसको भी मैं यहाँ पे कंप्लीट कर सकता हूँ। दोस्तों इस प्रकार से देखिए आप किसी भी पीडीएफ फाइल को, प्रिंट फाइल को पीडीएफ कर सकते हो। तो मैंने ये वीडियो खाली aSc timetable के लिए बनाया है। इस वीडियो का इस्तेमाल कर कर आप किसी भी फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।